प्रणाम देवी और सज्जनों, मेरा नाम है आकांक्षा पाठक और मैं आज आपके सामने प्रस्तुत करने वाली हूँ कुछ कहानियाँ मिजबान की। तो ये बुंदेलखंडी कहानियाँ हैं जिनका संग्रह किया है श्री प्रदीप चौबे जी ने। वो कहते हैं कि किस्से कहानी कहना और सुनना पुरातन काल से ही भारतीय संस्कृति की समृद्धशाली परंपरा रही है। अभी ज़्यादा समय नहीं बीता है कि जब हमारे ग्रामीण अंचलों में सांझ ढलते ही गांव के किसी बुजुर्गवार की चौपाल पर बैठकें जम जाया करती थी और चल पड़ता था किस्से कहानियों का एक ऐसा दौर कि कब आधी रात बीत जाती थी पता ही नहीं चलता था। ये सब बातें आज स्मृतियां ही बनती जा रही हैं। आजकल ना तो वैसी चौपाल बची है और ना ही वैसे किस्साकार। हाँ, यदि कुछ बचा है तो वो लोगों के मानस पटल पर अंकित धुंधली सी छवि लिए हुए वे किस्से कहानियाँ जो वर्षों पहले हमने दादा दादी, नाना नानी अथवा अपने किसी बूढ़े सयाने के मुख से सुन रखी थी। कि कहानियाँ हमारी स्मृति से विस्मृत ना हो जाए और हमेशा चिरंजीवी बनी रहे, समय के धारा प्रवाह में बहकर खत्म ना हो जाए, ऐसा ही प्रयास एकलव्य होशंगाबाद के बुनियादी शिक्षा कार्यक्रम के तहत मैंने और मेरे साथियों ने किया है। हम चाहते हैं कि ये कहानियाँ अपने बुंदेलखंडी स्वरूप में ही बच्चों एवं वयस्क पाठकों के समक्ष पहुँचे, ताकि इनकी मौलिकता और भाषाई लालित्य बना रहे। इस संस्कृति के मूल उद्देश्य बिखरी हुई कहानियों को समेटकर इन्हें अलग-अलग प्रांतों के बच्चों तक पहुंचाना है। प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में इन कहानियों के माध्यम से शाला में पठन पाठन और समझने का माहौल तैयार करना है। तो प्रदीप चौबे जी के इसी लक्ष्य को आगे बढ़ाते हुए हम प्रस्तुत करेंगे मिजबान की कुछ कहानियाँ और हमें उम्मीद है कि आपको भी ये कहानियाँ उतनी ही रस भरी और उतनी ही स्वाद भरी लगेंगी जितनी वो हमें लगती हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं मिजबान का एक सफ़र।